डियर फ्रेंड्स, आज हम आपको स्ट्रक्चर के ऊपर एक experiment करके दिखाएँगे। इसके लिए लिए हमने दो स्टील के ग्लासेस जिन्हें हमें, हमने पानी से भर दिया है और एक ये कांच का गिलास जिसे हमने आधा पानी से भरा है, एक प्लेन पेपर और एक Zigzag फोल्डेड पेपर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों स्टील के ग्लासेस के ऊपर इस प्लेन पेपर को रख देंगे और देखेंगे कि जब हम इसके ऊपर ये कांच का गिलास रखते हैं तो ये इसका वेट ले पाता है या नहीं। और डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं कि ये कांच का गिलास ने इस प्लेन, प्लेन पेपर को बेंड कर दिया है और ये प्लेन पेपर इसका वेट नहीं ले पा रहा। लेकिन जब हम इन दोनों स्टील के ग्लासेस के ऊपर एक Zigzag फोल्डेड पेपर रखेंगे तो आप देखिएगा कि क्या होता है। ये हमने दोनों ग्लासेस के ऊपर Zigzag फोल्डेड पेपर रख दिया है और अब हम इसके ऊपर ये कांच का गिलास रखेंगे। और डियर फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये Zigzag फोल्डेड पेपर ने कांच के गिलास के वेट को बियर कर लिया है। इसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न है। साइंटिफिक रीज़न ये है कि जब हम इस पे प्लेन पेपर को कई फोल्ड्स दे देते हैं जो कि Zigzag शेप में होते हैं तो एक ट्रायंगल की फॉर्मेशन बन जाती है। ट्रायंगल की फॉर्मेशन को स्ट्रक्चर्स की फॉर्मेशन में सबसे स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन माना गया है। तभी आप देख सकते हैं जितने भी bridges बनते हैं उनकी जो Trusses होती हैं वो ट्रायंगुलर शेप में बनती हैं। इसका रीज़न ये है कि ट्रायंगुलर शेप के स्ट्रक्चर्स में दो आर्म्स एक जगह आकर मिलती हैं। दो आर्म्स के मिलने की वजह से ये जो पॉइंट बनता है, ये जो ट्रायंगल, ट्रायंगल में पॉइंट बनता है, ये एक, अ, स्क्वायर या रेक्टेंगुलर सरफेस के मुकाबले ज़्यादा वेट बियर कर सकता है। तो डियर फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ कि हमारा आज का ये experiment आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। हमारे नेक्स्ट experiment तक के लिए गुड बाय, thank you.